नमस्कार, आज के इस मॉर्निंग पॉडकास्ट में आपका स्वागत है। सबसे पहले अगर हम ग्लोबल मार्केट की अगर हम बात करते हैं तो ग्लोबल मार्केट के अंदर धीरे धीरे हलचल बढ़ते जा रही है। नो डाउट ये हफ्ता काफ़ी इंपॉर्टेंट रहना है because data point के हिसाब से भी अगर हम देखें तो ये हफ्ते में काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट आने हैं। नो डाउट हॉलीडे मूड के वजह से भी प्राइजेस में कहीं ना कहीं एक ठहराव भी हम देख पाएंगे। तो सबसे पहले अगर हम डेटा पॉइंट पे ध्यान रखें तो ये हफ्ते में जो डेटा पॉइंट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे अगर हम आ, देखते हैं तो सबसे पहले यूएस से फेड के मिनट्स आने, जिसके चलते मार्केट में एक कंसर्न्स हम बोल सकते हैं या हम एक तरह से बोल सकते हैं कि मार्केट के अंदर एक अनसर्टेनिटी बन सकती है because fade के मिनट्स जो ओपन हो रहे हैं अभी उसमें हॉकिश टोन होगा या डोविश टोन होगा, that is most important. आज वेडनेसडे है, वेडनेसडे में ऑलरेडी हम देख रहे हैं कि एफओएमसी मीटिंग के मिनट्स के आउटकम धीरे धीरे आने चालू हो जाएंगे। साथ में आज अनएम्प्लॉयमेंट क्लेम्स का डेटा आएगा जो कहीं ना कहीं थोड़ा सा ड्रॉप हो रहा है 231 से टू, जो डॉलर को सपोर्ट करेगा। और जब भी डॉलर को सपोर्ट आता है तो हम ज़्यादा करके देखते हैं कमोडिटीज में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती है। तो कल के सेशन में तो हमने देखा कि डॉलर इंडेक्स दबाव में ही था। कल जैसे हमने देखा था एक सौ तीन बीस के करीब था, आज एक सौ तीन चालीस के करीब डॉलर इंडेक्स है। इसके अलावा भी अगर हम देखें कंज्यूमर सेंटिमेंट्स का डेटा थोड़ा थोड़ा इंप्रूव हो रहा है। इन्फ्लेशन एक्सपेक्टेशन पिछली बार भी हमने देखा था यूएस के जो इन्फ्लेशन कंसर्न है वो धीरे धीरे कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। कच्चे तेल की इन्वेंट्री में हम ड्रॉप आते हुए देख रहे हैं, जिसकी वजह से जो कल की गिरावट थी वो अब कहीं ना कहीं सपोर्ट लेता हुआ दिखाई देगा। नेचुरल गैस की भी अगर इन्वेंट्री देखें तो आज हम देख रहे हैं कि वन बीसीएफ से बढ़कर आते हुए दिखाई देगी, जो साठ के मुकाबले जो कच्चे तेल को एक अच्छा सपोर्ट दे सकता है, जो दो तीन दिनों में हमने फॉल देखा। जापानीज मार्केट कल बंद रहेगा, यूएस मार्केट कल बंद रहेगा, बट उसके बावजूद अगर हम देखें यूरो जोन से मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई और सर्विस पीएमआई के आंकड़े रहेंगे। शुक्रवार के सेशन में भी हम सर्विस और मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई के आंकड़े देखेंगे। अब सबसे पहले अगर डॉलर देखते हैं तो डॉलर में अगर आप देखेंगे तो प्राइसेस में कंटिन्यू न्यू लो बनाया जा रहा है। हो सकता है आज के डेटा पॉइंट के बाद थोड़ी बहुत रिकवरी आई, बट जब तक एक सौ चार बीस के ऊपर नहीं निकलता ट्रेंड वीक है। लेकिन मुझे लगता है कि सितंबर के स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक सौ तीन का एग्जैक्ट लो लगाकर मार्केट ने एक अच्छी तेजी दिखाई थी। तो हो सकता है एक डबल बॉटम बनता हुआ दिखाई दे, because जितनी भी वर्स्ट न्यूज आनी थी वो हो चुकी है। तो कहीं ना कहीं अगला दो दिन, क्योंकि एक हॉलीडे भी है इसके लिए और आज के फेड मिनट दोनों के अगर हम देखेंगे तो आज काफी क्रूशियल डे रहेगा डॉलर इंडेक्स के लिए, क्योंकि फेड के जो मिनट्स रहेंगे वो कहीं ना कहीं फाइनेंशियल कंडीशन आगे कैसे रहेगी और थोड़े बहुत जो अपडेट अभी तक मॉर्निंग तक आए हैं वहां पे पार्टिसिपेंट देखा है कि जो लेटेस्ट जीडीपी की रिपोर्ट है वो अनएक्सपेक्टेडली स्ट्रांग पेस या कंज्यूमर स्पेंडिंग है वो भी अच्छे से मूव कर रही है। जापान से भी हमने देखा, जापान का जो आया है व्यू इकोनॉमी के ऊपर पहले दस महीनों में, उसकी वजह से थोड़ा सा हमने कंसर्न देखा, डॉलर में एक स्ट्रेंथ आते हुए देखी।
फेड अभी तक तो ऐसा कोई इंडिकेशन नहीं दिया है कि रेट कट हम इमीडिएटली कर देंगे। हाँ, ये जरूर माना जा रहा है कि सेकंड हाफ ऑफ 24 में रेट कट हो गया। कुछ लोगों का मानना है कि अब हम मार्च में ही रेट कट देख पाएंगे। तो कहने का मतलब रेट बढ़ने की जो उम्मीदें थी वो अब खत्म हो चुकी है, कहीं ना कहीं रेट कट की बातें हो रही है। अब ये लड़ाई है कि मार्च में रेट कट होगा या जून में होगा। तो अभी तक हमारा मानना है कि अप्रैल मई में होना चाहिए। अगर मार्च में अगर रेट कट का कोई भी इंडिकेशन आता है तो कहीं ना कहीं सोने और चांदी को जबरदस्त तेजी मिलेगी। कल के सेशन में भी हमने देखा कि गोल्ड इंटरनेशनल में दिन के सेशन में तो दबाव में था मार्केट, बट शाम के सेशन में एक अच्छी खासी रिकवरी देखी। पैटर्न देखिए आप, अक्टूबर में 1820 से हमने 2010 का हाई लगते हुए देखा, फिर एक पुल बैक जरूर थी क्योंकि नई तेजी के लिए हमेशा पुल बैक की रिक्वायरमेंट होती है। तो पुल बैक देखा हमने 1945 का लो लगाया और अब तैयारी कर रहा है। तो 2010 के ऊपर एक बड़ी तेजी, बट उसके लिए रेट कट के अपडेट्स थोड़े से आने चाहिए। बट टाइमिंग हमें लगता है थोड़ा सा अगर पुल बैक भी मिलता है लेके काम करना चाहिए। चांदी लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो एक तरह का डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल का ब्रेक ब्रेकआउट आया है अपसाइड का, जहाँ पे 22 डॉलर से मार्केट घूमता हुआ 24 डॉलर का लेवल छू गया। अब यहाँ से भी हम देख रहे हैं थोड़ा कंसोलिडेशन रहेगा और 24 डॉलर के ऊपर निकलने पे हम एक नई तेजी, यहाँ पे मैंने पहले भी कहा था आपको inverted head and shoulder pattern बना हुआ है और उसका ब्रेक लाइन जो बना हुआ है वो मान के चलिए 24 डॉलर का है। तो 24 के ऊपर होल्ड करने पे दो ढाई डॉलर की तेजी बैर मिनिमम दिखेगी। कॉपर के प्राइसेस के अंदर कल के सेशन में हमने अच्छी तेजी देखी थी डे बिफोर यस्टरडे, और कल हमने कंसोलिडेशन देखा है। थोड़ा पुल बैक मिल भी जाता है तो एक बाइंग के लिए अच्छा मौका रहेगा, बट कुल मिलाकर ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। डब्ल्यूटीआई क्रूड ऑयल के अंदर पिछले तीन सेशन में मार्केट साइडवे टू पॉजिटिव हो रहा है। एक बड़ी गिरावट के बाद मार्केट खुद को संभालने की कोशिश कर रहा है। तो डब्ल्यूटीआई में हमें लगता है अस्सी डॉलर तक का एक पुल बैक, वहीं ब्रेंट के अंदर भी हम देख रहे हैं कि 84 85 के जोन में जाता हुआ दिखाई देगा, जबकि कच्चे तेल के साथ साथ नेचुरल गैस के अंदर दबाव बना हुआ है। लेकिन आज की जो इन्वेंट्री डेटा है ये कहीं ना कहीं नेचुरल गैस को सपोर्ट दे सकता है। विक्स की अगर बात करें तो VIX as of now elevated levels पे ही हम बोल सकते हैं कि कंटिन्यू मेंटेन कर रहा है, बट वहीं इक्विटी मार्केट के अंदर अगर हम देखते हैं तो प्राइजेस हायर लेवल पे एक्सीलेट करके चल रहा है। तो डॉलर की गिरावट के चलते हमने यूरो, जीबीपी, जेपीवाई में कहीं ना कहीं थोड़े सपोर्ट आते हुए देखे हैं। दो दिन की तेजी के बाद सोयाबीन, सोया मिल, सोया तेल में थोड़ा थोड़ा करेक्शंस मार्केट में आता हुआ दिखाई दिया। टेक्निकल चार्ट्स की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले डॉलर इंडेक्स है। डॉलर इंडेक्स में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डॉलर इंडेक्स के अंदर डाउनवर्ड स्लोपिंग, ये मैंने डेली चार्ट मैंने आपके लिए ऑन कर दिया है, साइज टू फिट, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट में ये गिरावट आएगी और गिरावट एज it is I. यहाँ से एक सपोर्ट, एक रेजिस्टेंट वापस 200 मूविंग एवरेज की तरफ जा सकता है। तो प्राइजेस में एक थोड़ा बाउंस दिखा रहा है डॉलर इंडेक्स में, फिर गिरावट मिलेगी।
नेगेटिव क्रॉसओवर अभी भी चल रहा है, हाई वॉल्टिलिटी जोन में है, तो कुल मिला के डॉलर इंडेक्स में अभी भी गिरावट रहेगी। बट आज और कल के अंदर एक पुल बैक पॉसिबल है 200 मूविंग एवरेज का, उस पुल बैक के बाद ही मार्केट के अंदर हम वापस एक गिरावट देख पाएंगे। तो कुल मिलाकर डॉलर इंडेक्स पर नजर रखिए, मार्केट के अंदर गिरावट का जो रुख है वो कंटिन्यू चलता हुआ दिखाई दे सकता है। इसके बाद अगर हम आते हैं सोने पे, तो इंटरनेशनल सोना इस बार स्पॉट में अगर हम देखें तो 2000 के बिल्कुल नीचे नीचे ट्रेड कर रहा है। कल हमने at one point of time करीबन 2007 का हाई देखा था, ये डबल टॉप जैसा भी फॉर्मेशन है, बट कहीं ना कहीं हमें लगता है कि नई तेजी के लिए 2010 का लेवल तोड़ने पे हम करीबन 2080 का ईयर एंड क्लोज करते हुए देखेंगे। वॉल्टिलिटी कंटिन्यू मेंटेन रहेगी। नेगेटिव क्रॉस ओवर हुआ था, बट अब ये नेगेटिव क्रॉस ओवर कहीं ना कहीं पॉजिटिवली ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है, तो पॉजिटिव क्रॉस ओवर में कन्वर्ट हो चुका है। थोड़ा भी पुल बैक मिले लेके चलिए, बट ध्यान रखिए 2010 के ऊपर नई तेजी, एक अच्छी तेजी के साथ मार्केट को मूव करता हुआ अच्छी लॉन्ग टर्म तेजी मिलेगी। तो हमने जैसे बताया था कि एक्सपायरी के टाइम पे हम लोग कभी भी एक करेक्शन जनरली देखते हैं, बट एक्सपायरी हो चुकी है, नियर बाय है पाँच तारीख की डोमेस्टिक मार्केट। इधर भी हम देखेंगे चांदी में बार बार में डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल पे यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। एक बार अगर 24 के ऊपर निकलता है तो इमीडिएटली अगर टारगेट हम देखें तो 25-26 का टारगेट हम देख पाएंगे। तो कुल मिलाकर अगर हम देखें तो चांदी में कहीं ना कहीं एक सपोर्ट लेवल्स बनता हुआ दिखाई दे रहा है। एम सिक्स बुलडेक्स के अंदर भी हम देख रहे हैं कि ब्रेकआउट आ चुका है, जो संकेत देता है कि प्राइजेस के अंदर 16,400 की तैयारी हम कर पाएंगे। तो ओवरऑल मुझे लगता है कि बुलियंस के अंदर बाय ऑन ड्रॉप की रणनीति बनाई है, नई तेजी की हाइस में आ सकता है। वहीं एमसीएक्स गोल्ड की अगर बात करें तो एग्जैक्टली हमने सपोर्ट लेवल के नीचे जाते हुए देखा, प्राइजेस ने रिकवर की। इमीडिएट हर्डल जो है इक्यावन पाँच सौ का है, अगर इक्यावन पाँच सौ के ऊपर प्राइजेस निकलता है तो न्यू हाई बनता हुआ गोल्ड में दिखेगा। जबकि जियोपॉलिटिकल टेंशन थोड़े कूल ऑफ हुए हैं, बट यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्राइजेस के अंदर एक अच्छा खासा सपोर्ट बना हुआ है जो गोल्ड को सपोर्ट देता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ओवरऑल जब तक साठ हजार पाँच सौ का नीचे का लेवल नहीं तोड़ता है, हायर पॉसिबिलिटी के इक्यावन पाँच सौ का लेवल तोड़ने पे हम एटलीस्ट बैर मिनिमम पिछला जो हाई था बासठ हजार का वो तोड़ता हुआ देखेंगे। चांदी की भी अगर हम बात करें तो चांदी में भी चार्टिकली मार्केट यहाँ पे एक inverted head and shoulder pattern बन रहा हुआ है। नेकलाइन अगर मैं 24 का भी मान के चलूँ तो सॉरी सेवेंटी थ्री फाइव हंड्रेड का भी मान के चलूँ तो इसके ऊपर क्लोज करने पे सेवेंटी सिक्स सिक्स हंड्रेड का तो बेयर मिनिमम लेवल चांदी में भी हम आते हुए देख पाएंगे। वहीं अगर कच्चे तेल की अगर बात करें तो ब्रेंट के अंदर हमने देखा एक हार्मोनिक पैटर्न बनने की वजह से प्राइजेस को एक सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई दिया है। एज ऑफ now market जब तक 81 डॉलर के ऊपर मेंटेन है 84 तक का लेवल दिखा सकता है। जबकि अगर हम कच्चे तेल के अंदर डब्ल्यू टी आई की बात करें तो ये भी 80 के आसपास का रिकवरी दिखा सकता है। एमसीएक्स के अंदर हम देख रहे हैं कि प्राइजेस को एक छोटा सा रेजिस्टेंट मिल रहा है पैंसठ सौ पचास का। एक बार अगर प्राइजेस ये तोड़ता है या 200 मूविंग एवरेज के करीब जा सकता है, उसके ऊपर ही नई तेजी मिलेगी। तो आप ध्यान रखिए छियासठ सौ का एक हर्डल बनेगा कच्चा तेल डोमेस्टिक मार्केट पे, बट रुपए में जिस ढंग से गिरावट बढ़ रही है ये सपोर्ट देता हुआ दिखाई देगा। तो आज के लिए कच्चे तेल के अंदर भी बाय ऑन ड्रॉप की रणनीति बनाई है। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेचुरल गैस के अंदर एक मल्टीपल सपोर्ट पैटर्न बना हुआ है, तो आज 236, 232 का एक सपोर्ट ले सकता है।
बट 200 मूविंग एवरेज और वेदर ये सबको देखते हुए मुझे लगता है सेल ऑन रैली करके चलिए, ओवरऑल ट्रेंड मंदा ही रहना है। कॉपर की अगर बात करें तो यहाँ पे हमने राउंडिंग बॉटम का एक ब्रेकआउट आते हुए देख चुका है, थोड़ा पुल बैक अगर मिलता है लेके चलिए, दो सौ सात सौ बीस से सात सौ चौबीस का टारगेट रहेगा। वहीं अगर जिंक की अगर बात करें तो थोड़ा टेक्निकल पुल बैक जरूर दिखाई दे रहा है, बट 225 के नीचे प्राइजेस जाएगा नहीं और यहाँ से हमें लगता है कि प्राइजेस 225 से लेकर 230 के बीच में रहेगा, सप्लाई साइड कंसर्न्स बने हुए हैं। लेड के अंदर भी एक राउंडिंग टॉप राउंडिंग बॉटम का ब्रेकआउट नहीं आ रहा है, 190 के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा है। एक बार 190 के ऊपर सस्टेन कर जाता है तो एटलीस्ट 196 तक का लेवल हम देख पाएंगे। आज के लिए थोड़े पुल बैक पे हमें लेके चलना चाहिए, सभी बेस मेटल में तेजी का रुख बनता हुआ रहेगा। एग्री कमोडिटी के अंदर बात करें तो मेंथा ऑयल के अंदर हमने रिसेंटली देखा था कि प्राइजेस में एक फॉल एक्सपेक्टेड था, अब मार्केट यहाँ से सपोर्ट लेके उठने की कोशिश कर रहा है। कॉटन के अंदर भी हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे अराइवल प्रेशर कम होता हुआ दिखाई दे रहा है, प्राइजेस छप्पन हज़ार का अच्छा खासा सपोर्ट लेता हुआ दिखाई दे रहा है, मोमेंट पॉजिटिव बनेगा क्योंकि आइस कॉटन के अंदर भी हमने लोअर लेवल से एक जो ट्रेंड बना हुआ है काफ़ी समय से, इसको रेस्पेक्ट देते हुए मार्केट ने इंप्रूवमेंट दिखाया है, एक 84% तक का लेवल जल्द आता हुआ दिखाई दे रहा है। ध्यान देना है कैस्टर के अंदर यहाँ पे डेली चार्ट के ऊपर काफ़ी अच्छे फॉर्मेशंस है, इंटरडे के लिहाज से भी आज लेके चलिए 5980 का लेवल तोड़ने पे हम जल्द इकसठ सौ का भी लेवल क्रॉस कर जाएंगे। धनिया के अंदर भी फंडामेंटल काफ़ी मजबूत है, टेक्निकली भी अगर हम देखें तो राउंडिंग टॉप बना हुआ दिखाई, राउंडिंग बॉटम बना हुआ दिखाई दे रहा है, आठ हज़ार के सपोर्ट से मार्केट उठता हुआ दिखाई दे रहा है, इमीडिएटली एटी टू हंड्रेड तक का टारगेट देखने मिल जाएगा। हल्दी में एक बड़ा फॉल आया है बट कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट सपोर्ट के नीचे आ चुका है, बट नीचे आप देखेंगे तो 200 मूविंग एवरेज का सपोर्ट भी बना हुआ है। तो I think एक बार ये 12,600 के ऊपर निकल जाता है तो हम 13 का लेवल रिगेन कर लेंगे। करंट लेवल से शॉर्ट अवॉइड कीजिए। जीरे के अंदर तेजी कायम रहेगी। एज ऑफ now हमें लगता है कि प्राइजेस जब तक पैंतालीस हज़ार के ऊपर मेंटेन है, हायर साइड में हम एक बार 48 तक का लेवल देख पाएंगे। कॉटन सीड ऑयल केक के अंदर भी जब तक 3000 का लेवल नहीं तोड़ता है, अट्ठाईस सौ अस्सी से लेकर ट्वेंटी एट एटी से ट्वेंटी नाइन एटी के बीच में ट्रेड करेगा। एक बार 3000 का लेवल टूटा तो हम 3200 का लेवल भी देख पाएंगे जल्द। ओवरऑल हर एग्री कमोडिटीज में तेजी बनी हुई रहेगी बिकॉज ऑफ वेदर कंसर्न्स। वहीं गवार कॉम्प्लेक्स की अगर बात करें तो मार्केट एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन के करीब मार्केट ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है एज ऑफ now. May be आज भी अगर हम देखें तो छप्पन सौ पचास तक का लेवल देखेंगे, छप्पन सौ पचास से अट्ठावन सौ पचास के बीच में गवार सीड और गवार गम की भी अगर बात करें तो ग्यारह दो सौ से लेकर ग्यारह आठ सौ के बीच में मार्केट मूव करता हुआ दिखाई देगा। वहीं अगर हम सनफ्लावर ऑयल की अगर बात करें तो सनफ्लावर ऑयल के जो नया कॉन्ट्रैक्ट लॉन्च हुआ इसके अंदर भी हम देख रहे हैं कि प्राइजेस स्लोली एंड स्टेडली एक दायरे में ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। तो 900 के नीचे जाता हुआ नहीं दिखाई दे रहा, 910 का एक इंपॉर्टेंट हर्डल बनेगा। बट ओवरऑल सन ऑयल में भी अगर हम देखें आने वाले दिनों में एक तेजी का रूप बना हुआ दिखाई देगा। इसी के साथ मेरा सेशन एंड करता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद।